नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने चैनल Coaching Junction पर। और जैसा कि आप पढ़ रहे हैं UP TET में प्रीवियस ईयर्स के जो सवाल हैं पर्यावरणीय अध्ययन के, वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ। तो जो भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं, इनको हम लोग जो है एनालिसिस कर रहे हैं, देख रहे हैं कि मतलब किन किन टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं, कौन से टॉपिक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं और कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो बराबर रिपीटेड हैं, कहाँ पर हम सिलेक्टिव हो सकते हैं, कहाँ पर हम ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं, कौन-कौन एरिया ऐसा है जो कोर एरिया है, इससे हम अपनी रणनीति अच्छे से बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, सकुशल होंगे और पढ़ाई अपनी जो है अच्छे से कर रहे होंगे दोस्तों। तो मैं चाहता हूँ आप इस सीरीज को जो है कंप्लीट करें, कुछ क्वेश्चंस को एनालिसिस करें और इसके बाद टॉपिक में तो आपको पढ़ाया ही जाएगा, बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है। तो क्वेश्चन एनालिसिस पे पूरा ध्यान दें, बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके माध्यम से आपको जो है अपने, अपनी रणनीति बनाने में तो मदद मिलेगी ही मिलेगी, कुछ सवाल आपके वैसे ही तैयार हो जाएँगे और कुछ टॉपिक के कॉन्सेप्ट्स भी आपको इसके साथ मैं जो है प्रयास करूँगा कि आपको इसी के साथ साथ समझ में आ जाए। बाकी तो मैं टॉपिक स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन एनालिसिस में जो है आज हम कुछ सवालों को देखेंगे। <clears throat> अपनी उपस्थिति बनाए रखें और बराबर जो है लगातार जो है चैनल से और एप्लीकेशन से क्लासेस लेते रहें। क्लासेस जो है आपके लिए अवेलेबल हैं और जो भी समस्या है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या तो फिर जो है सीधे नंबर पे संपर्क कर सकते हैं किसी भी समस्या के संदर्भ में। तो आइए देखते हैं सवालों को। <clears throat> जो आपके सामने सवाल है, सबसे पहला सवाल है, वो सवाल है जो है पारिस्थितिकी तंत्र से। ये आप देख पा रहे होंगे, आपके सामने ये सवाल है पारिस्थितिकी तंत्र से। मतलब सवाल पूछ क्या रहा है, सबसे पहले सवाल को पढ़ेंगे। निम्न में से पृथ्वी पर कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र सबसे बड़ा है? यहाँ साइज की बात हो रही है कि कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र ऐसा है जो सबसे बड़ा है। चा-, आपके पास चार विकल्प हैं, रेगिस्तान, समुद्र, वन और कृषि भूमि। तो दोस्तों <clears throat> पारिस्थितिकी तंत्र का मतलब क्या होता है सबसे पहले आप जानेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र को इंग्लिश में हम कहते क्या हैं? इकोलॉजिकल सिस्टम। इकोलॉजिकल सिस्टम होता है पारिस्थितिकी तंत्र। इकोलॉजिकल सिस्टम पारिस्थितिकी तंत्र को कहते हैं या इकोसिस्टम कहते हैं, पारितंत्र, दोनों एक ही चीज है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये पारिस्थितिकी तंत्र है क्या? दरअसल हमने पर्यावरण की परिभाषा कुछ बताई है आपको, फिर मैं यहाँ पारिस्थितिकी तंत्र बता रहा हूं, बहुत अलग नहीं है दोनों एक दूसरे से। देखिए, किसी भी जीवी समुदाय, कोई भी पर्यावरण होता है, कोई भी जीवी समुदाय उसके अंतर्गत जो होता है उसका अपने जीवी समुदाय के साथ और अजैविक कारकों, अजैविक संघटकों या घटकों के साथ जो उसका आपस का अंतर संबंध होता है वो क्या होता है? पारिस्थितिकी तंत्र। सरल भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए पारितंत्र, पारितंत्र क्या है? अब मान लीजिए ये हो गए जैविक कारक या जैवी या जीवी संघटक। मैं इसको बता चुका हूं आपको जीवी संघटक क्या होता है, biotic component, biotic components. Biotic components मतलब होता है जीवी संघटक। ये क्या होते हैं? ये वो कंपोनेंट्स होते हैं जिनमें जीवन होता है, इनमें एक निश्चित जैविक प्रक्रियाएं संपन्न होती हैं। और ये <clears throat> दो प्रकार के होते हैं, एक फ्लोरा और फाना। फ्लोरा में क्या होता है? फ्लोरा मतलब क्या हो गया? वनस्पति। एक तो वनस्पति होंगे जिनको हम फ्लोरा कहते हैं, इंग्लिश में फ्लोरा कहते हैं, और दूसरा जंतु। दूसरा क्या होगा? जंतु, जिसको हम क्या कहते हैं? फाना। फ्लोरा और फाना कहीं ना कहीं जीवी संघटकों में हम जीवाणु या कवकों को भी सम्मिलित करते हैं। यह भी सवाल पूछा जाता है, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि जीवाणु कवक क्या इसमें शामिल हैं? बिल्कुल शामिल हैं। जीवाणु या जो कवक होते हैं ये जीविक संघटक में शामिल है, जो डिकम्पोजर्स का भी काम करते हैं और किसी भी पारितंत्र के संतुलन को बनाए रखने में अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये तीनों चीजें क्या हैं? ये जैविक संघटकों में आती हैं जिनमें जीवन होता है और निश्चित जैविक प्रक्रियाएं संपन्न होती है। किसी भी पर्यावरण में इनकी उपस्थिति आप पाएंगे। अब देखिए दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज क्या है? अजीवी संघटक। अजीवी संघटक, अजीवी संघटक। अजीवी संघटकों में क्या आएगा? <clears throat> अजीवी संघटकों में जैसे मृदा है, मृदा किसमें आएगा? अजीवी संघटकों में आएगा। पारितंत्र की परिभाषा में हमने जैसा कि आपको बताया कि जैविक कारकों का अजैविक कारकों के साथ अंतर संबंध, तो जाहिर सी बात है अंतर संबंध होगा, उनमें आपस का जो संबंध होगा वो किसी भी पर्यावरण के लिए, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र के अस्तित्व के लिए आवश्यक होगा और जिम्मेदार होगा। अगर ये संतुलन किसी भी वजह से डिस्टर्ब होता है या प्रभावित होता है तो पारितंत्र प्रभावित होगा और उसका अस्तित्व लंबे समय तक नहीं रह पाएगा। जाहिर सी बात है मृदा जो होती है, मृदा जैविक कारकों में तो नहीं आती, लेकिन ये ऐसा अजैविक कारक है जो जैविक कारकों के जीवन और अस्तित्व के लिए बहुत आवश्यक है। मृदा आपको पता होगा कि पादपों का अस्तित्व जो है मृदा से ही संभव है। मृदा में ही पौधे उगते हैं और प्रकाश संश्लेषण से अपना भोजन बना के संचित करते हैं ताकि शाकाहारी या प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता उनको ग्रहण करके फूड चेन को आगे बढ़ा सकें। तो जाहिर सी बात है अगर स्वपोषी या हरे पौधों का अस्तित्व नहीं होगा तो जीवन संभव कैसे हो पाएगा? अर्थात मृदा का अस्तित्व बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरी बात प्रकाश, इसी तरह प्रकाश दूसरे नंबर पे आता है, उन अजैविक कारकों में आता है जो जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है या पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। प्रकाश से ही विकिरण ऊर्जा मिलती है या रासायनिक ऊर्जा मिलती है जिसका प्रयोग करके पौधे क्या करते हैं? अपना भोजन बनाते हैं। फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया मैं आपको बता चुका हूं कि इसमें भोजन बनाते हैं क्योंकि आत्मनिर्भर होते हैं। वो अपने विशिष्ट भागों में भोजन को संचित करते हैं और शाकाहारी जीव उन पर और शाकाहारियों पर मांसाहारी जीव निर्भर करते हैं। ये जीवन चक्र ऐसे ही चलता रहता है। तो कहीं ना कहीं इस तत्व का भी जो है महत्व बहुत ज्यादा है पारितंत्र में। प्रकाश जो है बहुत महत्वपूर्ण है। आगे और कौन सी चीजें हैं? वायु। जैसा कि वायु के बारे में आप जानते हैं, चाहे वो प्राणवायु ऑक्सीजन हो या और कोई वायु हो, वो किसी भी पारितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे इक्कीस परसेंट आप देखते हैं ऑक्सीजन पाई जाती इस समय कितनी महत्वपूर्ण है, आप देख पा रहे होंगे कोरोना के समय ऑक्सीजन का महत्व जो है किसी से छिपा नहीं है कि एक एक जो है सांस के लिए लोग कितना तड़प रहे हैं। तो जाहिर सी बात है इसका अस्तित्व जो है भले ही अजैविक कारक है लेकिन जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए चौथा, अब दोस्तों देखिए ये सारे जो तत्व हैं, चाहे वो मृदा हो, प्रकाश हो, वायु हो, फास्फोरस जैसे तत्व, बहुत सारे ऐसे तत्व हैं जिनमें जीवन तो नहीं होता लेकिन कहीं ना कहीं ये जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं या जैविक संघटकों के लिए इनका अस्तित्व बहुत आवश्यक होता है। तो आप इसको समझ पा रहे होंगे कि जैविक कारक अजैविक कारक का महत्व क्या है और किसी भी पारितंत्र में क्या भूमिका निभाते हैं। और पारितंत्र भी आप समझ ही गए होंगे। अब आते हैं हम अपने सवाल पे। सवाल पे आते हैं और सवाल में यही पूछा है कि सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है। तो पारिस्थितिकी तंत्र तो आप समझ गए। अब देखिए पारिस्थितिकी तंत्र जो है इसका साइज छोटा भी हो सकता है, वो एक गौशाला भी हो सकती है, एक छोटा तालाब भी हो सकता है और विशाल समुद्र भी हो सकता है, जो इस यहाँ पर आपके विकल्प में दिया गया है। तो समुद्र भी एक पारितंत्र का उदाहरण है। कृषि भूमि जो खेत होता है वो भी एक पारितंत्र का उदाहरण है, क्योंकि उसमें बहुत सारे अजैविक कारक भी होते हैं और जैविक कारक तो होते ही हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, केचुआ होता है, बहुत सारे जीवाणु और कवक होते हैं जो मिट्टी को भुरभुरी बनाते हैं। मिट्टी तो होती ही है, नाइट्रोजन गैस से लेके सारी गैसेस होती हैं जिनको जीवाणु जो है नाइट्रोजन कृत करते हैं, वो स्थिरीकरण करते हैं उनका पौधे की जड़ों में। तो जाहिर सी बात है ये जैविक और अजैविक कारकों के अंतर संबंध का बहुत बड़ा उदाहरण है। मृदा भी उसका एक बहुत बड़ा उदाहरण है। तो कृषि भूमि जो है एक पारितंत्र है, समुद्र एक जलीय पारितंत्र का उदाहरण है। रेगिस्तान, मरुभूमि ये भी एक पारितंत्र है और वन, वन भी एक पारितंत्र का उदाहरण है जहां वृक्ष, झाड़ियां और बड़े-बड़े पौधे होते हैं। तो ये चारों पारितंत्र ही हैं। यहाँ पूछा यह जा रहा है कि सबसे बड़ा पारितंत्र कौन सा है। तो ये जलीय पारितंत्र का जो उदाहरण आपके सामने दिया गया है समुद्र का, ये सबसे बड़ा पारितंत्र है। हमारा सही उत्तर बी होगा और इससे आप बहुत अच्छे समझ पा रहे होंगे कि पारितंत्र कहते किसे हैं और पारितंत्र में कौन-कौन से घटक शामिल हैं। ये टॉपिक आपका यहीं खत्म हो गया। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं दोस्तों।
अगला प्रश्न आपके सामने है खाद्य श्रृंखला, नहीं, मानव पर्यावरण संबंध से। अगला प्रश्न मानव पर्यावरण संबंध से है। देखिए <clears throat> यहाँ सवाल क्या पूछ रहा है, मानव पर्यावरण संबंध एक संकल्पना है, किस चीज की? ये ऋणात्मक संकल्पना है, धनात्मक संकल्पना है, संज्ञानात्मक संकल्पना है, या इनमें से सभी है। देखिए दोस्तों, मानव पर्यावरण का जो संबंध है, सबसे पहले हमें इसे समझना होगा। पर्यावरण क्या है? पर्यावरण देखिए, जैविक, हमारे आसपास का जो भी पर्यावरण का मतलब यह हुआ कि जो हमें घेरे हुए हैं, जो हमें घेरे हुए हैं वो पर्यावरण है। लेकिन इसमें एक चीज शामिल है कि हमें जो घेरे हुए हैं, चाहे वो जैविक कारक हो चाहे अजैविक कारक हो, इनके साथ जो हमारा संबंध है या जीवी समुदाय का संबंध है, ये भी पर्यावरण की परिभाषा में शामिल है। इसका मतलब हाँ, फ्रांसीसी भाषा के शब्द है इन सर्किल होता है, मतलब जो हमारे चारों तरफ घेरता है। लेकिन इसके साथ हमारा जो अंतर संबंध है या जीवी समुदाय का जीवी समुदाय के साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया पारितंत्र में, और अजैविक समुदाय के साथ भी संबंध, ये क्या होता है? पारितंत्र भी होता है या पर्यावरण भी होता है, दोनों विशेष जो है अलग नहीं है, दोनों एक ही चीजें हैं। मतलब आपको ध्यान ये देना है कि हमारे चारों तरफ जो भी है या किसी जीव के चारों तरफ जो भी है, चाहे वो अजैविक संघटक हो चाहे जैविक संघटक हो, इनका जो आपस का संबंध है यही पर्यावरण में संतुलन स्थापित करता है और यही पर्यावरण की परिभाषा के अंतर्गत आता है। तो आप ये चीज ध्यान दीजिएगा, ये यहाँ पर मानव जो है, मानव का, मानव का रोल क्या है, मनुष्य की भूमिका क्या है। अगर हम ये देखते हैं कि पर्यावरण में जैविक कारकों का अपना महत्व है, तो जैविक कारक के अंतर्गत मानव भी शामिल है। इसका मतलब एक जैविक संघटक तो मानव खुद हो गया, और दूसरी बात यह है कि इस पर्यावरण के साथ मानव का एक अपना संबंध है, एक अपना खुद संबंध है, जिसके अंतर्गत वो मानव पर्यावरण से या पारिस्थितिकी तंत्र से अपना संतुलन स्थापित करता है और उसके विकास में योगदान देता है। तो जाहिर सी बात है ये संकल्पना हमेशा जो है धनात्मक होगी, हमेशा धनात्मक होगी। दोनों एक दूसरे के अस्तित्व के लिए हमेशा सकारात्मक योगदान देते हैं और उनका अस्तित्व तभी बरकरार रहेगा जब वो इस अंतर संबंध को धनात्मक रूप से विकसित करेंगे। अगर वो ऋणात्मक हुआ तो दोनों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। तो हमेशा याद रखिए ये धनात्मक होगा। ये सवाल हो गया आपका। अगला सवाल जो है आपका खाद्य श्रृंखला से संबंधित है। ये मैं पढ़ा चुका हूं आपको, फूड चेन जो पढ़ा है आपने, फूड चेन बहुत अच्छे से हमने समझाया था आपको कि इसमें सबकी अपनी भूमिका होती है। तो देखिए यहाँ फिर से आपको बताएंगे, फूड चेन में आप देखेंगे <clears throat> कि सबसे पहले पायदान पे क्या आते हैं। देखिए मैं ग्राफ से आपको बताने का प्रयास करूंगा। हरे पौधे, जैसा कि आप जानते हैं, हमारी पृथ्वी पर ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत, सबसे प्रमुख स्रोत सौर ऊर्जा है। सौर ऊर्जा को हरे पौधे हरे पौधे से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। सूर्य की ऊर्जा को, सूर्य की ऊर्जा को हरे पौधे प्राप्त करते हैं, जो कि विकिरण ऊर्जा होती है। हरे पौधे प्राप्त करते हैं और हरे पौधे इस प्रकाश ऊर्जा को प्राप्त करके इनकी पत्तियों में क्लोरोफिल होता है और कार्बन डाइऑक्साइड CO2 जो गैस होती है, ये इसका स्थिरीकरण करते हैं। हरे पौधे CO2 का स्थिरीकरण करते हैं और अपने प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में इसका इस्तेमाल करते हैं। जड़ों से वो खनिज पदार्थ और जल लेते हैं और ये भोजन बनाने की प्रक्रिया संपादित करते हैं। अब देखिए दोस्तों, जब भोजन बना लेते हैं, भोजन का संचय अपने विशिष्ट भागों में कर लेते हैं, तो शाकाहारी इन्हीं हरे पौधों को खा के अपना पेट भरते हैं और भोजन के लिए इन पर निर्भर रहते हैं। अब शाकाहारियों पे मांसाहारी निर्भर रहते हैं, उसमें भी तीन स्तर के उपभोक्ता हैं और अंत में अपघटकों का काम आता है, जो कि मृत जीवों को, चाहे वो पादप हो चाहे वो जंतु हो, उनके शरीर का अपघटन करके प्रकृति में निर्मुक्त कर देते हैं तत्वों को, अपना साधारण पदार्थों से अपना भोजन भी प्राप्त कर लेते हैं। ये पूरी खाद्य श्रृंखला है जिसमें सबसे पहले पायदान पे कौन आता है? हरे पौधे आते हैं। अब हरे पौधे आते हैं, हरे पौधे हैं क्या? हरे पौधे प्राथमिक उत्पादक हैं। क्या है? प्राथमिक उत्पादक, मतलब जो प्रोडक्शन होता है यही होता है, प्राइमरी प्रोडक्शन यही होता है, तो इनको प्राइमरी प्रोड्यूसर कहा जाता है या प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है। अब हरे पौधों के बाद दूसरे नंबर पे कौन आता है? दूसरे नंबर पे कौन आता है? दूसरे नंबर पे आपके आते हैं प्राथमिक उपभोक्ता। क्या आते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता। हरे पौधे प्राथमिक उत्पादक हो गए। अब इनको खाने वाले, मान लीजिए किसी जीव का ही उदाहरण हम ले लेते हैं, खरगोश का उदाहरण लेते हैं, खरगोश। अब खरगोश जो है पत्तों को खाता है, तो ये क्या हो गया? प्राथमिक उपभोक्ता। ये प्राथमिक उपभोक्ता का उदाहरण है। प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी होते हैं, सर्वदा शाकाहारी होते हैं ये, और ये क्या करते हैं? स्वपोषी या हरे पौधों पर निर्भर करते हैं। इनको खाने वाले जो दूसरे, जैसे लोमड़ी हो गया। लोमड़ी क्या होती है? लोमड़ी जो है द्वितीयक उपभोक्ता। ये किसमें आएगा? द्वितीयक उपभोक्ता में आएगा। द्वितीय उपभोक्ता क्या होते हैं? मांसाहारी होते हैं। ये शाकाहारियों को या प्राथमिक उपभोक्ताओं को खा के अपना भोजन प्राप्त करते हैं। अब लोमड़ी के बाद तीसरे स्तर पे, तीसरे स्तर पे कौन आएगा? शेर आएगा। शेर कौन से स्तर का उपभोक्ता है? तृतीय स्तर का उपभोक्ता। कौन से स्तर का? तृतीय स्तर का उपभोक्ता।
शेर सर्वोच्च स्तर का मांसाहारी, क्योंकि इसने जो है उस जीव को भी खा लिया जिसने जो है शाकाहारी को खाया था, उसका भक्षण किया था। तो यह उच्च स्तर का या तृतीय स्तर का मांसाहारी है। अब अंतिम छोर पे कौन आएगा? शेर के बाद कौन आएगा? शेर के बाद जीवाणु आएँगे या मृतोपजीवी कवक आएँगे। मृतोपजीवी कवक, मृतोपजीवी कवक, इनका काम क्या है? डिकम्पोजर्स का। ये शेर को, पौधों को, लोमड़ी को, खरगोश को, जो भी जीव हैं मृत होने के बाद इनके जो अवशेष होते हैं इनको अपघटित करके साधारण पदार्थों में बदल देते हैं और उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। और ये ये जो मृत पदार्थ हैं, जो जब जीवन था इनमें, तो जिन तत्वों से इनका शरीर निर्मित होता है उसको ये वातावरण में निर्मुक्त कर देते हैं, ताकि प्रकृति में हर तत्व का चक्र सुचारू रूप से चलता रहे, चाहे वो ऑक्सीजन हो, चाहे नाइट्रोजन हो, चाहे अन्य कोई तत्व हो। तो ये पूरी खाद्य श्रृंखला है। आप यहाँ समझ पा रहे होंगे खाद्य श्रृंखला में जो पहले नंबर पे है, अर्थात बेस कहाँ से शुरू होता है? हरे पौधों से या प्राथमिक उत्पादकों से। और इसकी अंतिम कड़ी में कौन होता है? जीवाणु या मृतोपजीवी कवक। ये याद रखिएगा। इसमें जो ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिशा में होता है, मतलब सूर्य से ऊर्जा किसको मिली? हरे पौधों को मिली। हरे पौधे से ऊर्जा किसके अंदर गई? खरगोश के अंदर गई। खरगोश से फिर लोमड़ी, लोमड़ी से शेर, शेर के बाद जीवाणुओं ने जो है प्राप्त किया और जीवाणुओं ने प्रकृति को मुक्त कर दिया और प्रकृति से फिर से हरे पौधे प्राप्त करके भोजन बनाएँगे और ये चक्र हमेशा चलता जाएगा। इस चीज को आप याद रखिएगा, खाद्य श्रृंखला ऐसे ही वर्क करती है। इसमें एक लिंडमान का भी नियम है 10 परसेंट का, ये भी मैं आगे बताऊँगा कि हर स्तर पर जो है केवल 10 परसेंट ऊर्जा ही ट्रांसफर होती है, बाकी ऊर्जा नष्ट हो जाती है। ठीक है, कितने परसेंट ऊर्जा? 90 परसेंट ऊर्जा नष्ट हो जाती है और 10 परसेंट ही ऊर्जा जो है प्राप्त होती है। 90 परसेंट में कुछ ऊर्जा नष्ट भी हो जाती, कुछ जीव अपने जरूरत के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, इस सवाल को देख लेते हैं। अब इसके बाद ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब मैंने बहुत विस्तृत रूप से आपको समझा दिया, मैं पहले भी बता चुका हूं। अब इस सवाल को जरा देखने का प्रयास करें। ये कह रहा है किसी खाद्य श्रृंखला की प्रथम कड़ी सदैव हरे पादप होते हैं, ये तो आपने देखा है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ ये रीजन बता रहा है, कारण बता रहा है कि ऐसा क्यों होता है। पहला, वे विस्तृत रूप से फैले होते हैं, मतलब उनका फैलाव, उनका जो है फैलाव काफी विस्तृत होता है। क्या ये कारण है? हो सकता है विस्तृत हो उनका फैलाव। वे मृदा से जुड़े होते हैं, ये बात सच है कि वो मृदा से जुड़े होते हैं, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, जलीय पौधे भी होते हैं, जलीय हरे पादप भी होते हैं, तो हमेशा मृदा से जुड़ा रहना आवश्यक नहीं है। वे सूर्य के प्रकाश में वायुमंडलीय CO2 या वायुमंडल में पाई जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड जो कि 21 परसेंट पाई जाती है, इसको स्थिरीकृत करते हैं। ये मैं बता चुका हूं किसका स्थिरीकरण करते हैं, किस चीज के लिए, अपनी प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया के लिए स्थिरीकृत करते हैं। और कहीं ना कहीं ये हमारे वायुमंडल के लिए बहुत आवश्यक है, हमारे वातावरण के लिए भी आवश्यक है, क्योंकि हरे पौधे जब ये कार्बन डाइऑक्साइड को स्थिरीकृत करेंगे तो इससे क्या होगा, वो जो है, जो भी हानिकारक कार्बन डाइऑक्साइड है उसकी कमी होगी और ग्लोबल वार्मिंग जैसा भूमंडलीय जो भी हमारा जो है उसमें प्रभाव है वो कम होगा, कहीं ना कहीं जो है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। इसीलिए हमेशा कहा जाता है हरे वृक्ष लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाइए, इससे क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड को वो सोखेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड का स्थिरीकरण करेंगे अपनी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में, और उसके बदले में हमें क्या देंगे, वो प्राणवायु ऑक्सीजन देंगे। तो उनका अस्तित्व हमारे लिए बहुत आवश्यक है। अगला विकल्प देखिए क्या है, उनमें जड़ें होती हैं। ये बात तो सही है कि उनमें जड़ें होती हैं। इसमें जो सबसे सटीक जवाब है वो क्या है, प्रथम कड़ी सदैव हरे पादप होते हैं। तो सदैव हरे पादप अगर प्रथम कड़ी में होते हैं तो ये जो जवाब है ये किस लिए है, प्रथम कड़ी, प्रथम कड़ी है किस लिए? तो मैंने आपको पहले ही बताया प्रथम कड़ी इसलिए ये है क्योंकि जो सौर ऊर्जा होती है यही पौधे होते हैं जो सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करके प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया करते हैं और भोजन बनाते हैं अपने लिए भी और आगे जो है इन पे निर्भर शाकाहारी हैं उनके लिए। तो खाद्य श्रृंखला में इनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है, इन्हें प्राथमिक उत्पादक भी कहा जाता है। तो इस सवाल का एकदम सही जवाब क्या होगा, वे सूर्य के प्रकाश में वायुमंडलीय CO2 को स्थिरीकृत करते हैं। और चूंकि मैं आपको डिटेल में बता चुका हूं कि स्थिरीकृत क्यों करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए, भोजन बनाने की प्रक्रिया के लिए। तो ये सवाल का जवाब ये हो गया। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो आपके सामने है वो ये है, निम्नलिखित में से कौन सी आपदा, डिसास्टर, कौन सा डिसास्टर या आपदा पर्यावरणीय ह्रास के कारण उत्पन्न होती है? मतलब इसमें आपदा के बारे में पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी आपदा है जो पर्यावरण असंतुलन या पर्यावरण ह्रास अगर होता है उसके कारण ये उत्पन्न होती है। तो देखिए भूस्खलन पहला है विकल्प आपके सामने, भूस्खलन जिसको लैंडस्लाइड कहते हैं। उत्तराखंड में आपने देखा होगा बहुत बार न्यूज़पेपर्स में रहता है कि भूस्खलन हो गया। हिमस्खलन जो है जहाँ बर्फ जमी रहती है वहाँ हिमस्खलन भी होता है। लैंडस्लाइड क्यों होती है? कहीं ना कहीं मानव ने पर्यावरण को इतना नुकसान पहुंचाया है, वहाँ पर बस्तियों को बसाया है जहाँ पर नहीं बसाना चाहिए, तो असंतुलन हुआ है, उसकी वजह से बहुत सारे और भी कारण होते हैं, मैं गहराई में नहीं जाऊंगा। आप ये जान लीजिए कि लैंडस्लाइड इसी वजह से कहीं ना कहीं मानव जो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ कर रहा है उसी वजह से उत्पन्न होती है। तो भूस्खलन जो है एक क्या ये कारण है पर्यावरणीय ह्रास, ये आपदा जो है क्या पर्यावरणीय ह्रास के कारण हुई है उत्पन्न? अब देखिए ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो विकल्प दिए गए हैं हो सकता है थोड़ा बहुत वो सही हो, लेकिन आपको एकदम सटीक उत्तर देना है कि जो सिर्फ पर्यावरणीय ह्रास के कारण जो है उत्पन्न होती है। दूसरा विकल्प आपके सामने है बाढ़ एवं सूखा।
बाढ़ क्यों होती है और सूखा क्यों होता है? देखिए, जितना ज़्यादा पौधे होंगे वाष्पीकरण होगा। पौधों का अस्तित्व देखिए बहुत सारे प्रक्रियाओं के लिए आवश्यक होता है, चाहे वो ऑक्सीजन की वातावरण में उपलब्धता हो, चाहे कार्बन डाइऑक्साइड और विषैली गैसों को सोखने की जो है प्रक्रिया हो, चाहे वो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया हो। पौधों का अस्तित्व, वृक्षों का अस्तित्व हमारे लिए, हमारे पर्यावरण के लिए बहुत आवश्यक है। तो कहीं ना कहीं देखिए सूखा कब आएगा? जब बरसात का चक्र खराब होगा, बिगड़ेगा, सूखा आएगा। बाढ़ जाहिर सी बात है, पानी जब नदी का, नदी के पानी जब प, मिट्टी को काट के ले जाएंगे, मिट्टी का क्षरण कैसे होता है? कहीं ना कहीं पौधे या मजबूत जो वृक्ष होते हैं उनकी जड़ें मिट्टी को बांधे रहती हैं। जैसे आप छोटा सा उदाहरण लीजिए, घास के मैदान में आप खड़े हैं तो घास के मैदान में जो छोटी छोटी घासें होती हैं, इनकी जड़ें जो होती मिट्टी को बांधे रहती हैं। कल्पना करिए कि अगर वो उन घास को छील दिया जाए तो मिट्टी अपर्दित हो जाएगी, चाहे वो पानी से हो चाहे वो वायु से हो। तो इसका मतलब यह है कि उस घा, उन घासों की उपस्थ-, अनुपस्थिति में क्या होगा, मिट्टी का क्षरण ज़्यादा होगा, अपरदन ज़्यादा होगा। तो इससे क्या होगा, बाढ़ में भी यही कारण होता है कि अगर मिट्टी जो है पौधों की जड़ों से बंधी हुई नहीं है, वृक्षारोपण कम है, पेड़ों की संख्या कम है, अंधाधुंध कटाई हो रही है, तो मिट्टी बंधी नहीं रहती, मिट्टी का कटाव बहुत तेजी से होता है और नदी अपने तटबंध को तोड़ के आगे बढ़ती जाती है, बाढ़ जो है उत्पन्न होती है। तो कहीं ना कहीं बाढ़ और सूखा बहुत बड़े कारण है पर्यावरणीय ह्रास के या वृक्षों के ह्रास के कारण ये उत्पन्न होने वाली आपदा है। वनों की आग, वनों की आग में जो है देखिए प्राकृतिक भी हो सकता है, इसका कारण अप्राकृतिक भी हो सकता है, लेकिन यहाँ देखिए हमारे सामने जो सबसे सटीक जवाब है वो क्या है, बाढ़ और सूखे का। पर्यावरणीय ह्रास या वृक्षों की कटाई आप कह सकते हैं। तो वृक्षों की कटाई हम करते हैं जरूरत से ज़्यादा और उस मात्रा में वृक्षों का, जाहिर सी बात है हम उतना वृक्षारोपण तो करते नहीं हैं, भले प्रयास किया जा रहा है लेकिन उस अनुपात में वृक्षारोपण कभी नहीं होता। तो ये चीज़ जान लीजिए, बाढ़ और सूखा दोनों आपदा के लिए वृक्षारोपण बहुत आवश्यक, अगर आप करें तो ये चीज़ों पे कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये हमारा सही उत्तर कौन सा होगा, बी, बाढ़ और सूखा। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। पर्यावरण के अंतर्गत आते हैं, क्या-क्या चीजें हैं जो पर्यावरण के अंतर्गत आती हैं। पर्यावरण की परिभाषा तो मैं आपको स्पष्ट कर चुका हूं, इन्वायरमेंट की डिफिनीशन आपको बता चुका हूं मैं क्या है। अब देखिए इसमें क्या-क्या चीजें आती हैं, पेड़ पौधे, जीव जंतु। देखिए मैंने आपको सबसे पहले ही बताया था कि जैविक संघटक या बायोटिक जो कंपोनेंट होते हैं पर्यावरण का एक भाग होते हैं, तो ये बिल्कुल आएगा, ये बिल्कुल इसमें शामिल होगा। अब देखिए दो विकल्प और हैं जिसमें आप कंफ्यूजन हो सकता है आपको, क्योंकि मैंने पढ़ाया नहीं है टॉपिक। जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा कि सांस्कृतिक पर्यावरण, मानव पर्यावरण जब आप पढ़ेंगे तो मानव पर्यावरण में ऐसी चीजें भी शामिल हैं जो भौतिक नहीं हैं, मतलब न वो जैविक जैविक कारकों में आती हैं, न अजैविक कारकों में आती हैं। जैसे रिश्ते नाते, रिश्ते नाते हमारी जो संस्कृति होती है, जैसे मेला है, जैसे उत्सव है, ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये भौतिक नहीं है, लेकिन एक संतुलित पर्यावरण, जो पर्यावरण की पूरी परिभाषा, आधुनिक परिभाषा है, उसमें ये सारी चीज़ें भी सम्मिलित हैं। जब हम मानव पर्यावरण पढ़ेंगे तो उसमें ये पढ़ेंगे, मैं आपको टॉपिक में पढ़ाऊंगा। तो रिश्ते नाते और संस्कृति भी एक तरह से पर्यावरण का हिस्सा है या मानव पर्यावरण का हिस्सा है। मकान, सड़कें, पूजा स्थल, जाहिर सी बात है मनुष्य से संबंधित है, तो ये भी इसमें शामिल हैं। तो इसमें विकल्प हमारा सबसे सही क्या होगा? डी होगा। मतलब ये जितनी भी सारी चीजें दी गई हैं ये पर्यावरण से संबंधित हैं। हमारा विकल्प क्या होगा? उपरोक्त सभी। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। ऊर्जा का पिरामिड के बारे में ये प्रश्न है। ये थोड़ा सा समझने वाला सवाल है, ये ध्यान से समझिएगा, पिरामिड से सवाल है। एनर्जी का पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड होता है। मैं पिछली क्लास में आपको बताया था कि ऊर्जा का पिरामिड हमेशा क्या होता है, कैसा होता है, उल्टा होता है कि सीधा? सीधा होता है। देखिए पिरामिड को बहुत अच्छे से समझिएगा, यहीं पे लिंडमान का नियम है, मैं भी आपको बताता हूं। यहां पर पहले तो इसका उत्तर आप जान लीजिए, सीधा होता है, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। अनियमित ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। अब देखिए कैसे होता है ऊर्जा का पिरामिड। ये आपके सामने पिरामिड है, सीधा पिरामिड तो यही होगा। तो जाहिर सी बात है अगर हम यहां जो है हरे पौधों को रखते हैं, हरे पौधे, नीचे हरे पौधे हैं, हरे पौधों की संख्या भी ज्यादा है। चलिए यहाँ पर हरे पौधों को हमने ले लिया, ग्रीन प्लांट्स यहाँ हो गए। अब ग्रीन प्लांट्स क्या हैं, आप कई बार पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं कि ये प्राथमिक उत्पादक हैं, स्वपोषी हैं, और ये क्या हैं, किसी भी खाद्य श्रृंखला का ये आधार हैं, ये आधार हैं। तो पहले नंबर पे तो ये आ गया। अब इन पे जो भोजन के लिए निर्भर करते हैं वो शाकाहारी जीव, शाकाहारी जीव। अब वो है कौन? वो है खरगोश या तिलचट्टा, ये सारे जीव। ये दूसरे नंबर पे खाद्य श्रृंखला में कौन आएगा? शाकाहारी जीव आएंगे या प्राथमिक उपभोक्ता आएंगे। इसमें प्राइमरी कंज्यूमर्स आएंगे, जैसे इसमें प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं वैसे इसमें प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं, प्राथमिक उपभोक्ता हैं जो इन पे निर्भर करते हैं भोजन के लिए। चलिए ये तो आपने देख लिया। अब इसके ऊपर मांसाहारी जीव आएंगे, मांसाहारी, जिसमें आपने देखा था लोमड़ी, लोमड़ी को हम मांसाहारी में रख सकते हैं जो शाकाहारी जीवों का आहार करती है, इनका भक्षण करती है। लोमड़ी के ऊपर आप जो है शेर को रख लीजिए, शेर लोमड़ी का शिकार करता है, मतलब ये उच्च स्तर के, उच्च स्तर के मांसाहारी हैं, उच्च स्तर के मांसाहारी।
ये सबको मार के खा सकते हैं, लेकिन इन्हें कोई मार के नहीं खा सकता, सर्वोच्च स्तर के मांसाहारी। अब देखिए क्रम जरा देखिएगा। हरे पौधे, हरे पौधे सूर्य के प्रकाश से जो भोजन बनाते हैं वो भोजन संचित करते हैं और अपनी जरूरत के लिए उस ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद जो इन पे निर्भर करते हैं शाकाहारी जीव या प्राथमिक उपभोक्ता, वो इन पौधों को या इन पौधों के भागों को खाकर ऊर्जा प्राप्त करते हैं और इनको खाकर मतलब प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाकर मांसाहारी या द्वितीयक उपभोक्ता जो होते हैं अपना पेट भरते हैं और भोजन प्राप्त करते हैं। इन पे निर्भर करते हैं तृतीय स्तर के या उच्च स्तर के मांसाहारी। ये क्रम आप देख ही रहे हैं, क्रम आप अच्छे से समझ ही रहे हैं। अब देखिए ऊर्जा का जो प्रवाह होगा, ऊर्जा का मतलब ये हुआ कि जो भोजन प्राप्त किया हर स्तर के जीवों ने, तो उससे जो उनको ऊर्जा प्राप्त हुई वो किस दिशा में चलेगी। हरे पौधों में जो ऊर्जा है ये ऊपर जाएगी कि नीचे जाएगी? जाहिर सी बात है ऊपर जाएगी। ये ऊर्जा प्राप्त होगी खरगोश को। खरगोश से ये ऊर्जा किसको जाएगी? लोमड़ी को जाएगी। लोमड़ी से ऊर्जा किसको जाएगी? शेर को जाएगी। अर्थात ये पिरामिड आप देख रहे हैं, एकदम सीधा पिरामिड है। और यही मैं एक चीज और आपको बताता चलूं, दस परसेंट का नियम, दस परसेंट का नियम। ये दस परसेंट का नियम क्या होता है? ये सीधा सीधा सवाल पूछता है एग्जाम में कि दस परसेंट का नियम क्या है, इसको किसने दिया? तो लिंडेमान ने इसको दिया। क्या नाम था? लिंडेमान, लिंडेमान, लिंडमान कह सकते हैं, लिंडेमान कह सकते हैं। 1942 में, 1942 में जो है इन्होंने 10 परसेंट का नियम दिया। ये 10 परसेंट का नियम है क्या? 10 परसेंट का नियम बहुत सरल है। मान लीजिए हरे पौधों में जो ऊर्जा है वो 1000 कैलोरी है, 1000 कैलोरी ऊर्जा है। तो अगर ये ऊर्जा, जैसा कि आप देख रहे हैं, हरे पौधों से खरगोश को प्राप्त होगी, तो क्या ये जो खरगोश को ऊर्जा प्राप्त होगी वो पूरी 1000 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होगी? बिल्कुल नहीं। 1000 कैलोरी का आप 10 परसेंट निकाल लीजिए, गुणे दस बटा सौ या 10 परसेंट, तो आप देखते हैं ये केवल 100 कैलोरी बचेगा। कितना बचेगा? 100 कैलोरी। अर्थात अगर 1000 कैलोरी पौधों के भाग में है भोजन के रूप में और इसको किसी खरगोश ने खाया या किसी शाकाहारी प्राणी ने खाया तो उसको ऊर्जा का केवल 100 कैलोरी वाला भाग मिलेगा, पूरा भाग नहीं मिलेगा। 100 कैलोरी मतलब कितना हुआ? 10 परसेंट हुआ। सिर्फ 10 परसेंट भाग उसको प्राप्त होगा। कितना भाग प्राप्त होगा? 10 परसेंट भाग प्राप्त होगा। अब इसी खरगोश को खाया किसने? लोमड़ी ने। लोमड़ी को कितना प्राप्त होगा? इसी का 10 परसेंट आप निकाल लीजिए, 100 का 10 परसेंट।
दस परसेंट आप निकाल लेंगे तो कितना प्राप्त होगा? दस कैलोरी। मतलब यहाँ लोमड़ी तक आते आते वो कैलोरी कितनी हो गई? दस हो गई। और यही लोमड़ी को जब शेर खाता है तो अब शेर को जो है आप कितना कैलोरी पहुंचाएँगे? एक कैलोरी। मतलब जो एक हज़ार कैलोरी से ऊर्जा चली थी, वो ऊपर आते आते कितनी हो गई? एक कैलोरी हो गई। अर्थात हर स्तर पे केवल दस परसेंट ऊर्जा ही प्राणी, जीवों को प्राप्त हुई। यह है लिंडमान का नियम, ठीक है? इसी के आधार पे हम निर्धारित करते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है कैलोरी कहाँ होती है? आधार तल पर होती है। और जो भी सर्वोच्च स्तर पे होते हैं किसी भी खाद्य श्रृंखला में, उनके पास कैलोरी सबसे कम पहुँचती है। ठीक है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। अगर ये आपको याद रहेगा तो एग्जाम में इससे सवाल जरूर पूछता है, कहीं ना कहीं इससे सवाल पूछेगा, आप इसको हल कर लेंगे। पहली बात तो ये कि ऊर्जा की दिशा हमेशा एक दिशी होगी। एक दिशी मतलब यह है कि मांसाहारी से शाकाहारी में ऊर्जा का प्रवाह कभी नहीं होगा, खरगोश से हरे पौधों में ऊर्जा का प्रवाह कभी नहीं होगा। हमेशा ऊर्जा एक ही दिशा में चलेगी, मतलब हरे पौधे से शाकाहारियों में, शाकाहारी से प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता में, प्रथम श्रेणी से द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी, सर्वोच्च स्तर, इस तरह चलेगा, कभी भी उल्टा कभी भी नहीं चलेगा। ये बात आप याद रखिएगा, एक दिशी होती है, यूनी डायरेक्शनल होती है, पहली बात। दूसरी बात ये कि हर स्तर पर ऊर्जा जो है केवल 10 परसेंट ही ट्रांसफर होती है। ये नियम किसने दिया है? लिंडमान ने दिया है, 10 परसेंट का नियम। ये और तीसरी बात क्या जो हमारे सवाल में थी, वो क्या थी? हमारे सवाल में जो थी वो ये थी कि ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है, तो इसका जवाब क्या है? सीधा होता है। इसका जवाब हमारा क्या है? ऊर्जा का पिरामिड क्या होता है? सीधा होता है। ठीक है, तो इस चीज को आपने समझा अच्छे से। अगला सवाल देख लेते हैं, ये हमारा सही जवाब है। अगला सवाल देखते हैं, ऊर्जा के पिरामिड के बाद जो है ये हमारा अगला प्रश्न है, प्राकृतिक एवं सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया इंटरेक्शन का उदाहरण है। वनों की कटाई, निर्माण कार्य, शिकार, उपरोक्त सभी। यहाँ शब्दों पर ध्यान दीजिएगा। प्राकृतिक एवं सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के बीच, मतलब एक तो प्राकृतिक पर्यावरण है, दूसरी का क्या बात कह रहा है? सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण। सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण सीधे सीधे मनुष्य से संबंधित है, संस्कृति मनुष्य की होगी, मानव पर्यावरण जैसे कि आपने अभी पीछे देखा। तो ये पर्यावरण और ये पर्यावरण, एक प्राकृतिक पर्यावरण होता है, एक मानवीय पर्यावरण होता है, जिसमें रिश्ते नाते, सड़क, घर, पूजा घर, ये सारी चीजें सम्मिलित थी, एक प्रश्न में आपने देखा। तो इनके बीच जो है अंतःक्रिया है, ये कैसे आप समझ पाएँगे? कौन सा उदाहरण है अंतःक्रिया का? शिकार। अब देखिए मनुष्य शिकार करता है तो पर्यावरण में ही करेगा, कहीं ना कहीं जंगल में करेगा, तालाब में शिकार करेगा मछली का, या समुद्र में करेगा। तो शिकार वनों की कटाई अपनी दैनिक आवश्यकताओं के लिए जो है लकड़ी की पूर्ति के लिए वो वनों की कटाई करता है तो कहीं ना कहीं वो पर्यावरण के बीच आके कर रहा है। निर्माण कार्य निर्माण कार्य के लिए बहुत सारी ऐसी वनों की सामग्री की आवश्यकता होती है जिस पे वो निर्भर करता है तो ये भी कहीं ना कहीं वो है वातावरण को या पर्यावरण को प्रभावित करता है। तो यहाँ पर देखिए जितनी प्रक्रियाएँ हो रही मनुष्य के द्वारा हो रही हैं और किसके साथ हो रही हैं, पर्यावरण के साथ। तो ज़ाहिर सी बात इसमें जितनी प्रक्रिया है सब क्या है, उपरोक्त सभी इसमें होगा। सारी प्रक्रियाएँ जो है उदाहरण है किसका, प्राकृतिक एवं सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ये उदाहरण है दोनों के बीच की अंतःक्रिया का, मतलब एक तरह से कह सकते हैं मानव और प्राकृतिक पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का उदाहरण। चाहे शिकार हो, मानव जब शिकार करेगा तो जाहिर सी बात है जंगल में या पर्यावरण के बीच जाएगा, जो भी है वनों की कटाई हो, निर्माण कार्य हो, सारी चीजें इसमें शामिल हैं। इसलिए ये उत्तर हमारा क्या होगा, डी होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपके सामने है प्राकृतिक पर्यावरण। ध्यान दीजिएगा, जब प्राकृतिक पर्यावरण की बात कहता है तो पर्यावरण में तो सारी चीजें शामिल हैं, मानव पर्यावरण भी पर्यावरण का जो है एक भाग है, और प्राकृतिक पर्यावरण की बात जब कहते हैं तब ये उस पर्यावरण की बात करता है जिसमें जैविक अजैविक कारक सम्मिलित हैं, और मानव पर्यावरण की कुछ बातें इसमें सम्मिलित नहीं, जैसे रिश्ते नाते आपने देखे, जो भी अमूर्त चीजें हैं वो इसमें शामिल नहीं हैं। तो प्राकृतिक पर्यावरण की बात जब आप समझेंगे तो वो अमूर्त कारक इसमें शामिल नहीं रहेंगे। अब इसमें कह रहा है कि इसके प्रमुख घटक कौन हैं। अब देखिए, सभी जीव, जलवायु कारक, भू आकृतिक कारक, सभी। बहुत अच्छा सवाल है, इसको ध्यान दीजिएगा। प्राकृतिक पर्यावरण के प्रमुख घटक हैं। अब इसमें देखिए, जलवायु कारक क्या जो है इसमें महत्वपूर्ण है, ध्यान दीजिएगा। भू आकृतिक कारक क्या महत्वपूर्ण है, क्या जो है सभी जीव महत्वपूर्ण है। देखिए, दो घटक सबसे महत्वपूर्ण हैं, जैविक घटक और अजैविक घटक। लेकिन आप यहाँ देखिए, जलवायु कारक का मतलब क्या हो गया, बरसात हो गई, भूमि हो गई, मृदा हो गई, ये सारी चीज हो गई। लेकिन क्या ये चीजें शामिल हैं, क्या ये प्राकृतिक पर्यावरण के अंतर्गत शामिल हैं, ये आपको जो है बहुत अच्छे से समझना होगा। इसमें सभी जीव शामिल हैं, इसमें क्या है, सभी जीव शामिल हैं। लेकिन ये सारी चीजें क्या शामिल हैं, क्या जलवायु कारक भी शामिल हैं इसमें? बिल्कुल नहीं। प्राकृतिक पर्यावरण में ये चीजें बिल्कुल शामिल नहीं है। अगर संपूर्ण पर्यावरण की बात होती, प्राकृतिक शब्द न होता तो शायद इसमें इसका उत्तर ये सभी होता, लेकिन चूँकि प्राकृतिक पर्यावरण है इसलिए उत्तर इसका क्या होगा, ये सभी होगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। हम पर्यावरण की परिभाषा में आपको समझाएँगे मानव पर्यावरण, प्राकृतिक पर्यावरण किस तरह एक दूसरे से संबंधित हैं, दोनों में अंतर क्या है। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर ऊर्जा का कितना भाग स्थानांतरित होता है? ये देखिए सीधा सवाल पूछा है, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं। एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक ऊर्जा का स्थानांतरण पूछ रहा है, कितना परसेंट भाग जो है ऊर्जा का स्थानांतरित होता है। तो सीधा फैक्चुअल सवाल है, 10% जो लिंडमान का नियम है जो 1942 में उन्होंने दिया था, जो अभी मैंने आपको बताया, यही इसका सही उत्तर होगा। ये आपको याद रखना होगा, अगर आपको याद रहेगा तो आप ये समझ पाएंगे। बाकी मैं एक्सप्लेन तो कर ही चुका हूँ। तो दोस्तों जो है मैंने आपको डिस्कस किया और आज की क्लास के लिए इतना ही। तो प्रश्नों की सीरीज को जो है आप अच्छे से समझिए, इनका विश्लेषण करने के माध्यम से मैं चाहता हूं कि आप थोड़ा प्रश्नों से परिचित हो जाएं। फिर मैं अब अगली क्लास जो है प्रयास करूंगा कि अगली क्लास से आपको सीधा टॉपिक पढ़ाऊं और आप भी पूरी तैयारी से जो है पर्यावरण अध्ययन की क्लास जो है कंप्लीट करिए और साथ बनाए रखिए अपना। और अगली क्लास में मिलते हैं दोस्तों, अपना ख्याल रखें और इस वैश्विक महामारी में अपना अपनों का ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, यही शुभकामना है। मिलते हैं दोस्तों कल इसी समय, तब तक के लिए जय हिंद।